तो उल्लंघन करने वाले के साथ साथ संबंधित प्रतिष्ठान संचालक को भी जिम्मेदार अब माना जाएगा और ऐसे प्रतिष्ठानों को सीज भी किया जा सकता है। इस
Make no compromise in your child's education. Join the number one school in Ajmer, Delhi World Public School. Admission open, pre-nursery to class 9.
Rajasthan के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बुधवार को कोरोना संक्रमण के रोकथाम के लिए बैठक की है और उन्होंने अधिकारियों को सख्त कदम उठाने के निर्देश दिए हैं। पिछले कई दिनों में कोविड प्रोटोकॉल की पालना में हुई लापरवाही के कारण कोरोना के केस तेजी से बढ़े हैं और अब इसे देखते हुए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कोविड गाइडलाइन की पालना न करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने और नाइट कर्फ्यू का समय बढ़ाने सहित अन्य पाबंदियाँ फिर से लागू करने के निर्देश दे दिए हैं। उन्होंने कहा है कि संक्रमण की रोकथाम में कोई समझौता नहीं किया जाएगा। बैठक के दौरान मुख्यमंत्री ने निवास पर ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अधिकारियों से कोविड 19 और वैक्सीनेशन के हालातों को जाना है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने एक बड़ा फैसला लिया है, जिसके मुताबिक जहां भी कोरोना के अधिक केस सामने आते हैं वहां के जिला कलेक्टर राज्य सरकार से परामर्श करके जो शैक्षणिक संस्थान हैं उनको बंद कराने के संबंध में भी फैसला अब ले सकते हैं। और ये एक बहुत बड़ा फैसला मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आज की जो बैठक हुई है उसके अंदर लिया है। इसके साथ ही जिन व्यावसायिक प्रतिष्ठानों में कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन होता है तो उल्लंघन करने वाले के साथ साथ संबंधित प्रतिष्ठान संचालक को भी जिम्मेदार अब माना जाएगा और ऐसे प्रतिष्ठानों को सीज भी किया जा सकता है। इसके लिए जिला प्रशासन, पुलिस और स्थानीय निकाय की जो संयुक्त टीम है वो बाजारों का अब दौरा करेगी और प्रतिष्ठानों में कोविड प्रोटोकॉल की पालना को सुनिश्चित भी करवाएगी। ये तमाम टीमें अब एक बार फिर से 14 अप्रैल तक सघन निरीक्षण बाजारों का करेगी और कहीं भी अगर कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन मिलता है, पाया जाता है तो वहां पर तुरंत प्रभाव से जुर्माना और सीजिंग की जो कार्रवाई है उसको शुरू किया जाएगा। इसके साथ ही जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि शादी समारोह के जो कार्यक्रम हो रहे हैं, शादी समारोह स्थलों में जब लोग जा रहे हैं तो कई जगहों से ऐसी शिकायतें सरकार को और प्रशासनिक अधिकारियों को, अमले को ये मिल रही थी कि विवाह स्थलों पर लोगों की जो संख्या है वो निर्धारित सीमा से ज़्यादा हो रही है। इसलिए सरकार ने ये फैसला आज किया है कि जिन विवाह स्थलों पर निर्धारित सीमा से अधिक लोग समारोह में एकत्रित होते हैं तो उन विवाह स्थलों के संचालक भी इस पूरी गाइडलाइन के उल्लंघन के जिम्मेदार होंगे और ऐसे में उन तमाम जो विवाह स्थल हैं उनको सीज करने के निर्देश मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दिए हैं, जिसका फैसला जो संबंधित अधिकारी उस वक्त जब निरीक्षण के दौरान जाएंगे वो मौके पर ही ले सकते हैं। इसके साथ ही प्रदेश के जिन नगरीय क्षेत्रों में अब तक रात 11 बजे तक नाइट कर्फ्यू लगाया गया था, वहां पर अब रात को 10 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक का नाइट कर्फ्यू कर दिया गया है, जिसमें अजमेर, भीलवाड़ा, जयपुर, जोधपुर, कोटा, उदयपुर, सागवाड़ा और कुशलगढ़ के साथ साथ अब चित्तौड़गढ़ और आबू रोड में भी नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा। ये जो तमाम नगरीय क्षेत्र हैं, यहाँ के बाजार अब जो हैं वो रात को 10 बजे के स्थान पर एक घंटे पहले ही यानी कि 9 बजे बंद हो जाएंगे। 9 बजे तमाम व्यापारियों को अपने घर के लिए रवाना होना पड़ेगा। 10 बजे पूर्णतः जो बाजार है वो नाइट कर्फ्यू में तब्दील हो जाएगा और 9 बजे तक सारे जो प्रतिष्ठान है, व्यावसायिक प्रतिष्ठान है, उनको बंद कर कर अपने घर के लिए रवाना होना पड़ेगा। लेकिन इस पूरी बैठक के अंदर जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, जो पहले भी छूट लगातार जिन संस्थाओं को मिलती आ रही है, जिसमें आईटी कंपनियां हैं, रेस्टोरेंट है, केमिस्ट शॉप है, अनिवार्य आपातकालीन सेवाओं से संबंधित कार्यालय हैं, विवाह संबंधी समारोह हैं, चिकित्सा संस्थान हैं, बस स्टैंड है, रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट से आने जाने वाले जो यात्री हैं, माल परिवहन करने वाले जो वाहन हैं, लोडिंग और अनलोडिंग के जो नियोजित व्यक्ति हैं, वो नाइट कर्फ्यू की इस व्यवस्था से पहले की तरह मुक्त रहेंगे। इन पर किसी प्रकार की बंदिश सरकार ने नहीं लगाई है। सीएम ने जिला कलेक्टरों को ये निर्देश दे दिए हैं कि वे कोरोना को लेकर अपने अपने जिले का एक्शन प्लान बनाएं, किस तरीके से और सख्ती की जा सकती है, किस तरीके से और रोकथाम हम कोरोना संक्रमण को फैलने पर अब रोक सकते हैं, क्योंकि सरकार तमाम कोशिशें कर रही है, लेकिन उन कोशिशों के बावजूद जो आवाजाही सड़कों पर बाजारों के अंदर दिखाई दे रही है वो किसी प्रकार से कंट्रोल नहीं हो पा रही है। इसलिए अब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जिला कलेक्टर से एक्शन प्लान बनाने को कहा है और एक्शन प्लान तमाम जिला कलेक्टरों से मांगा भी है। साथ में जो पॉजिटिविटी रेट है, मृत्यु दर है, टेस्टिंग है, इसकी रेगुलर समीक्षा करने के लिए भी निर्देश दिए हैं मुख्यमंत्री ने। इसके साथ ही जो कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग है, माइक्रो कंटेनमेंट जोन है और टेस्टिंग बढ़ाने पर खास तौर पर जोर देने के निर्देश दिए हैं। यानी कि एक बार फिर से कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के जरिए और जहां पर भी केस की संख्या जो है, कोरोना पॉजिटिव की संख्या ज़्यादा होती है, तो उन इलाकों को माइक्रो कंटेनमेंट जोन के अंदर तब्दील करने के लिए भी अब निर्देश दे दिए हैं। यानी कि अब ऐसा हो सकता है कि जहां पर भी पाँच से अधिक केसेस अगर पॉजिटिव के सामने कहीं से आते हैं तो उस इलाके को माइक्रो कंटेनमेंट जोन जो कलेक्टर हैं वो बना सकते हैं। इसके लिए तमाम जो जिला स्तर पर स्थापित नियंत्रण कक्ष थे उनको वापस से प्रभावी किया जा रहा है अब। इसके साथ ही इंसिडेंट कमांड सिस्टम को पुनः मजबूत किए जाने के निर्देश मुख्यमंत्री ने दिए हैं। साथ ही नो मास्क नो एंट्री की सख्ती से पालना हो और जो टीकाकरण की गति है उसके अंदर रफ्तार बढ़ाई जाए, क्योंकि एक अप्रैल से 45 साल के ऊपर के जो शख्स हैं उन तमाम लोगों को अब वैक्सीन लगाने की वैक्सीन लगाया जाएगा एक अप्रैल से। तो सरकार इस बात के ऊपर सरकार का जोर है कि टीकाकरण की जो गति है उसमें रफ्तार आए। 45 साल से ऊपर के जो शख्स हैं उनको जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी उनका टीकाकरण कर दिया जाए, जिससे कोरोना कोरोना संक्रमण को फैलने से काफ़ी हद तक बचाया जा सके। साथ में मुख्यमंत्री ने वीसी पर वीसी के अंदर जब खास जोर दिया है, उन्होंने कहा है कि कोरोना से लड़ाई में राजस्थान अब तक आगे रहा है, लेकिन बीते कुछ दिनों से देश के अन्य राज्यों के साथ ही हमारे यहाँ भी जो केसेस की संख्या है वो तेज़ी से बढ़ रही है। ऐसे में कोरोना से जो जीती हुई जंग थी हमारी, वो कहीं हम हार ना जाए, इसके लिए ज़रूरी है कि लोग अति आवश्यक होने पर ही दूसरे राज्यों की यात्रा करें। यानी कि सीधे तौर पर सीएम ने ये संदेश दिया है, मैसेज दिया है, कन्वे किया है कि दूसरे राज्यों की जो लोग यात्रा इस वक्त कर रहे हैं, जिन लोगों को ऐसा लग रहा है कि कोरोना चला गया है और दूसरे राज्यों की यात्राओं के साथ साथ जो दूसरे राज्यों में घूमने के लिए भी जा रहे हैं, त्यौहार मनाने के लिए जा रहे हैं, उन लोगों को सी उन लोगों से सीएम की ये अपील है कि वो दूसरे राज्यों की यात्रा फिलहाल ना करें, क्योंकि दूसरे राज्यों से दूसरे राज्यों की जो व्यवस्था है वो अपनी व्यवस्था है और राजस्थान राज्य के अंदर अपनी व्यवस्था कोरोना रोकथाम को लेकर सरकार की ओर से की जा रही है। तो ऐसे में हर राज्य की अपनी सख्ती की एक व्यवस्था है। तो राजस्थान की सरकार, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत इस बात के ऊपर खास तौर पर जोर दे रही है कि राजस्थान के जो लोग हैं वो दूसरे राज्य की यात्रा फिलहाल ना करें, उन यात्राओं को टाल दें। इन कड़े कदमों से लोगों को कुछ तकलीफ ज़रूर हो सकती है, लेकिन जीवन रक्षा के लिए ऐसे निर्णय लिया जाना बेहद ज़रूरी है। ये मुख्यमंत्री अशोक गहलोत साफ-साफ शब्दों के अंदर कह रहे हैं और अपील भी कर रहे हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि टीकाकरण पर जोर देने की बात सीएम ने इस वीसी के अंदर लगातार की है।